चुनाव आया तो किसान सड़क पर, कोई भी सरकार अपने किसानों को क्यों परेशान करेगी, क्यों उनकी राह में कांटे बिछाएगी, इससे क्या मिलेगा? आंदोलन करना किसानों का हक है, लेकिन राजनीति के लिए नहीं। पहले अपने जनप्रतिनिधियों को घेरे, वे आपकी बात सरकार तक पहुंचाएँगे। राज्य सरकारों के माध्यम से केंद्र तक अपनी बात पहुंचाए। यदि उससे बात न बने तो आंदोलन करें। हर चुनाव से पहले आंदोलन का मतलब है कि आप राजनीतिक किसान हैं, असली किसान नहीं। सावधान, आप सरकार विरोधी तत्वों के हाथों में खेल रहे हैं। लोकसभा का चुनाव नजदीक आते ही किसान के नाम पर राजनीति और सरकार को डराने के लिए राजधानी दिल्ली को बंधक बनाने की साजिश रची जाने लगी है। इस काम को पूरी योजना के साथ अंजाम दिया गया है। पंजाब और हरियाणा के करीब तेईस किसान संगठनों ने न्यूनतम समर्थन मूल्य कानून और एमएस स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करने की मांग को लेकर तेरह फरवरी को दिल्ली कूच का ऐलान किया है। इसको लेकर खुफिया एजेंसियां भी सतर्क है। किसानों के आंदोलन को लेकर एक खुफिया रिपोर्ट भी सामने आई है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि इस आंदोलन के लिए कई महीने पहले से तैयारी शुरू हो चुकी थी। कुछ किसान गुपचुप तरीके से प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, कृषि मंत्री और भाजपा के अन्य बड़े नेताओं के घर के बाहर डेरा डाल सकते हैं। दिल्ली में घुसने के लिए वे बच्चों और महिलाओं को आगे कर सकते हैं। इतना ही नहीं, ट्रैक्टर मार्च निकालने के लिए कथित किसान 40 रिहर्सल कर चुके हैं। इनमें पंजाब के 30 रिहर्सल और हरियाणा में 10 किए गए हैं। सिर्फ पंजाब के गुरुदासपुर में ही 15 रिहर्सल किए गए हैं। वहीं किसान संगठन 100 से अधिक मीटिंगें भी कर चुका है। खुफिया रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि दिल्ली के आसपास के राज्यों में यह कथित किसान car, bike, rail, bus, metro आदि से दिल्ली में घुस सकते हैं। इंटेलिजेंस रिपोर्ट में आशंका जताई गई है कि अगर किसानों को दिल्ली की सीमाओं पर रोक दिया गया तो वहां 2000 से 25,000 ट्रैक्टर एवं ट्रॉलियों के साथ 25,000 तक प्रदर्शनकारी किसान जमा हो सकते हैं। इसके साथ ही यह भी आशंका जताई गई है कि इस दौरान पुलिस पर हमले और आगजनी भी हो सकती है। फेंसिंग, कंटेनर और क्रेन के साथ सुरक्षा बलों ने इसके लिए तैयारियां शुरू कर दी है। पिछले आंदोलन से सबक लेते हुए पुलिस प्रशासन इन किसानों को दिल्ली में पहुंचने से रोकने के लिए तैयारियां शुरू कर चुका है। दिल्ली की सीमाओं पर रास्तों को रोकने के लिए बड़े-बड़े ब्रेकर लगाए गए हैं। इसके अलावा सड़कों पर लोहे की कील वाले चादर बिछाए गए हैं ताकि जब किसान राजधानी में घुसने की कोशिश करे तो उन्हें रोका जा सके। वहीं हरियाणा के सात जिलों में मोबाइल इंटरनेट पर पाबंदी लगा दी गई। किसान नेता जगदीश सिंह डल्लेवाल ने कहा कि एक तरफ तो सरकार हमें बातचीत का न्योता दे रही है, दूसरी तरफ हरियाणा में हमें डराने की कोशिश की जा रही है। बॉर्डर सील किए जा रहे हैं, धारा 140 लगा दी गई है, इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। ऐसे माहौल में बातचीत नहीं हो सकती। सरकार इस तरफ तुरंत ध्यान दे।
दरअसल तीन केंद्रीय मंत्री किसान नेताओं की मांगों पर विचार करने के लिए सोमवार 12 फरवरी 2024 को उनके प्रतिनिधियों के साथ बैठक करेंगे। किसान नेता सरवन सिंह पंधेर ने कहा कि पीयूष गोयल, अर्जुन मुंडा और नित्यानंद राय संयुक्त किसान मोर्चा, गैर राजनीतिक और किसान मजदूर मोर्चा के प्रतिनिधि मंडल से बातचीत करने के लिए 12 फरवरी को चंडीगढ़ पहुंचेंगे। बता दें कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने देश के गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात कर उन्हें किसान संगठनों के दिल्ली कूच के बारे में जानकारी दी है। पंजाब, हरियाणा की सीमा से लगने वाले रास्तों पर पुलिस और अर्धसैनिक बल तैनात किए गए हैं। किसानों को दिल्ली कूच से रोकने के लिए हरियाणा सरकार ने भी कई उपाय किए हैं। ऐसे में क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।